मित्रों, इस वीडियो में आगे मैं आपको बताने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम एल अक्षर से शुरू होता है उन लोगों के जीवन में साल 2022 एवं 2023 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके प्रेम संबंध के बारे में। मित्रों, साल 2022 एवं 2023 में आपका प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके प्रेम संबंध के मामलों में जो आपके ग्रहों की स्थिति है, जो आपके ग्रहों की चाल है, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के साथ यादगार लम्हों को बिताने में आप सफल होंगे। आने वाले समय में अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका की बातों को समझने में एवं अपनी बातों को समझाने में आप सफल होंगे, जिसके कारण से आप दोनों के संबंध में बहुत ज़्यादा मिठास होगा। आप दोनों का प्रेम संबंध बहुत ज़्यादा रोमांचक होगा। मित्रों, आने वाले समय में एक दूसरे के साथ रोमांटिक मुलाकातें बहुत ज़्यादा होगी। आने वाले समय में यदि आप अपने प्रेम संबंध को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इस काम को करने के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। अपने प्रेम संबंध को आगे बढ़ाने में आपके माता-पिता का सपोर्ट, आपके माता-पिता का सहयोग आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपका प्रेमी हर मोड़ पर आपके लिए बहुत ज़्यादा मजबूती से खड़ा होगा, जिसके कारण आप दोनों का संबंध बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके घर परिवार की बात करें तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य तौर पे ठीक रहेगा। आने वाले समय में आपके घर का माहौल हंसी खुशी से भरा होगा।
अपने घर वालों के साथ मौज मस्ती करने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में अपने घर वालों के साथ, सभी लोगों के साथ अपने संबंध को आपको पारदर्शी बनाना चाहिए। अपने घर वालों से कुछ भी छुपाने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, अपने घर वालों से यदि आप बातें छुपाते हैं एवं वही बातें अगर आपके घर वालों को किसी और के माध्यम से पता चलता है तो आप दोनों के संबंध में कुछ परेशानी अवश्य होगा। आने वाले समय में आपके घर के बच्चों की पढ़ाई लिखाई बहुत ज़्यादा बेहतर होंगे। साल 2022 एवं 2023 में वे अपने परीक्षा में अच्छे अंक भी प्राप्त करेंगे, जिनकी सफलता को देखकर आपके घर के सभी लोग बहुत ज़्यादा खुश होंगे। मित्रों, साल 2022 के जुलाई के महीने में अपने घर परिवार में, अपने पारिवारिक जीवन में आपको सावधानी बरतना होगा, क्योंकि 2022 के मध्य में ऐसी संभावना है कि आपके घर परिवार में किसी व्यक्ति के साथ आपका संबंध बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो आने वाले समय में इन बातों पर आपको ध्यान देना चाहिए। मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले समय में आपके करियर के क्षेत्र में आपके समय का साथ, आपके समय का सपोर्ट आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। मित्रों, साल 2022 में आपके करियर के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि साल 2022 में भगवान शनि देव जो कि आपके दसवें घर के स्वामी हैं, जिस दसवें घर को करियर स्थान भी कहा जाता है, तो साल 2022 में भगवान शनि देव आपके करियर भाव में रहेंगे। भगवान शनि देव के करियर भाव में रहने के कारण आपके करियर के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, साल 2022 में जनवरी, फरवरी, मार्च एवं अप्रैल के महीने में आपके ग्रहों की स्थिति आपके करियर के दृष्टिकोण से बहुत ज़्यादा बेहतर होगा। इन चार महीनों में आप बहुत ज़्यादा पैसे कमाएंगे। इन चार महीनों में आपके करियर के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा।
मित्रों, यदि आप में से कोई भी जातक कला और मनोरंजन के क्षेत्र से हैं तो आने वाले समय में इन क्षेत्रों में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके सेहत की बात करें, आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आने वाले समय में अपने सेहत के मामलों में आपको सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप अपने स्वास्थ्य के मामलों में कोई भी लापरवाही करते हैं तो आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। आने वाले समय में आपको व्यायाम एवं अच्छी डाइट के साथ अपने स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों को दूर करना चाहिए, क्योंकि आपके सेहत के लिए यह बहुत ज़्यादा ज़रूरी एवं आवश्यक है। आप में से जो भी जातक ब्लड प्रेशर से परेशान हैं तो साल 2022 एवं 2023 में आपको नियमित रूप से डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए एवं बाजार की वस्तुओं और जंक फूड को खाने से आपको बचना चाहिए। तो मित्रों, इसके बाद मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आने वाले दो वर्षों में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, टोटका बहुत ही ज़्यादा सामान्य है। आने वाले दो वर्षों में आपको करना क्या है कि गरीब, लाचार, बेबस, मजबूर, असहाय, दिव्यांग ऐसे लोगों की सहायता करनी है, ऐसे लोगों की सेवा करनी है। यदि आप ऐसा करते हैं, इस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। तो मित्रों, यही था आपके साल 2022 एवं 2023 का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय बाबा भैरव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।